तो बच्चो आज हम भारत के भारते बैंकों के बारे में डिसकस करने वाले हैं कि किस बैंक की किस सन में इस्ताफना होई थी सबसे बड़ा बैंक कौन सा है और सबसे छोटा बैंक कौन सा है कौन सा गोवर्मेंट बैंक होता है तो उन सब बैंकों के बारे में आज हम अच्छे से जानने वाले है चलिए फिर देख लेते हैं सबसे पहला है हमारा सेंट्रल बैंक अगर हम सेंट्रल बैंक की बात करें तो यह कब हुआ था 1911 में हुआ था नेक्स्ट है हमारा यूनियन बैंक ओफ इंडिया यूनियन बैंक ओफ इंडिया कब हुआ था बच्छो 1919 में हुआ था लागू हुआ था नेक्स्ट है हमारा आंदर बैंक आंदर बैंक 1923 में आया था नेक्स्ट है हमारा इस्टेट बैंक ओफ इंडिया का 1955 में आया था, next है हमारा HDFC Bank,once है एजद्छी एपसी बैंक, 94 में आया था, next बैंक है हमारा United Bank, United Bank 1950 में आया k next है हमारा Yuko Bank, Yuko Bank, Innervation 43 शुवी में आया था, next है हमारा Dena Bank, Dena Bank कब व था व दूद्छो, 1938 में next है हमारा विजय बैंक, विजय बैंक 1931 इस्वी में नेक्स्ट है हमारा सिंडिकेट बैंक, सिंडिकेट बैंक कब आया था बच्छों 1985 में नेक्स्ट है हमारा कैनरा बैंक, कैनरा बैंक कब हुआ था लगू 1906 में नेक्स्ट है हमारा ओवसीज बैंक, ओवसीज बैंक 1937 में हुआ था नेक्स्ट कोश्चन है हमारा ओरिएंटल बैंक, ओरिएंटल बैंक 1943 इस्वी में हुआ था नेक्स्ट है हमारा एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक के बारे में अगर बात करें तो 2007 में नेक्स्ट है हमारा IDBI, IDBI 1964 इस्वी में नेक्स्ट है हमारा ICICI, 1904 में नेक्स्ट है हमारा विजया बैंक, विजया बैंक मतलब 1931 में नेक्स्ट है हमारा इंफिरियल बैंक, इंफिरियल बैंक 1921 में नेक्स्ट कोश्चन है हमारा Bank of India, Bank of India 1906 में नेक्स्ट है हमारा इंडियन बैंक भारतिय बैंक 1907 में नेक्स्ट है हमारा अवद कमर्सियल बैंक 1880 इस्वी में नेक्स्ट है हमारा पंजाब एंड सिंधी बैंक 1908 में नेक्स्ट कोस्टेन है हमारा रिजर बैंक ओफ इंडिया 1935 इस्वी में नेक्स्ट है हमारा बैंक ओफ हिंदुस्तान, बैंक ओफ हिंदुस्तान, 1970 इस्वी में आया था नेक्स्ट है हमारा कोर्पोरेशन बैंक, कोर्पोरेशन बैंक, 1906 इस्वी में आया था नेक्स्ट है हमारा इलावाद बैंक इलावाद बैंक कब आया था बच्छो 1865 में आया था नेक्स्ट है हमारा पंजाब नेशनल बैंक 1984 में आया था नेक्स्ट है हमारा बैंक ओब ब्रोडा बैंक ओब ब्रोडा की अगर हम बात करें तो यह 1908 में आया था टोटल अगर हम इंडिया के अंदर बैंक की बारे में बात करें तो कितने बैंक है बच्छो 145 बैंक है सबसे बड़ा और सबसे अमीर बैंक कौन सा है हमारा HDFC यह अच्छे से आप नोट कर लेना और अगर हम Indian biggest bank की बात करें इंडिया के अंदर जो सबसे बड़ा bank माना जाता है वो कौन सा बारतिय state bank है वो कौन सा बारतिय state bank है तो आज आपने बैंकों के बारे में अच्छे से discuss करा होगा कि कौन सा बैंक किस सन में आया था और हमारी इंडिया के अंदर कितने बैंक है सबसे बड़ा और सबसे अमीर बैंक कौन सा है इन सब के बारे में आज हमने अच्छे से डिसकस कर लिया है तो मिलता है फिर बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट वीडियो के साथ